हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tech M S Mohit. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं Fire Boltt smart watch के ऊपर काफ़ी वीडियो बना चुका हूं और लगातार उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम आती रहती है और मैंने लगभग उसके हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन के ऊपर भी वीडियो बना चुका हूं, लेकिन वॉच में प्रॉब्लम खत्म होने की नाम नहीं ले रही है। अभी क्या है कि कई दिन पहले से मुझे कई लोग एसएमएस कर चुके हैं Instagram पे। अभी एक प्रॉब्लम सबसे अधिक ये आ रही है Fire Boltt के साथ कि आप अगर ऑर्डर कर देते हैं तो ऑर्डर तो वो कंफर्म हो जाता है, लेकिन उसके कुछ घंटे के बाद या एक दिन बाद या दो दिन बाद वो ऑर्डर ऑटोमेटिक कैंसिल हो जा रहा है। तो ऑर्डर कैंसिल होना प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तब आ जाती है जब आप पहले पेमेंट कर दिए होते हैं, उसके बाद अगर आपका ऑर्डर ऑटोमेटिक कैंसिल होता है तब आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है। और Fire Boltt की रिफंड पॉलिसी पता ही है, बोलने को तो बोलते हैं कि सात से लेकर चौदह दिन के अंदर आपका रिफंड मिल जाएगा, लेकिन कभी भी आज तक चौदह दिन के अंदर किसी को भी रिफंड नहीं मिला। मुझे मेरा खुद का रिफंड पाने में छियालीस दिन लग गए थे। बाकी बहुत से ऐसे लोग मेरे पास अभी पड़े हुए जिनके दो महीने से ऊपर हो गए हैं, फिर भी अभी तक रिफंड नहीं मिला है, वो रिफंड की लाइन में लगे हुए हैं। तो अभी फिलहाल ये है कि आप कभी भी अगर Fire Boltt की स्मार्ट वॉच को ऑर्डर कर रहे हैं तो अब इस बात का ध्यान रखिए कि पेड पहले मत करिए, सीओडी करिए। और पेड ज़्यादातर लोग तभी करते हैं जब कोई भी कंपनी अपने ऊपर कुछ डिस्काउंट दे देती है जिसमें कि आपको काफ़ी छूट मिल जाता है, तो आप सोचते हैं कि क्यों ना पहले ही पेड कर लिया जाए ताकि कुछ मनी सेविंग हो जाएगी। लेकिन आप मनी सेविंग के चक्कर में बाकी जो अगर ब्रांडेड कंपनियां वहां आप करिए तो सही है, लेकिन Fire Boltt के साथ बिल्कुल भी ऐसा ना करिए। Fire Boltt का कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो कैश ऑन डिलीवरी खरीदिए, ताकि अगर ऑटोमेटिक कैंसिल भी हो जाए तो भी आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। बाकी आप मेरी राय लेंगे तो मैं सीधे बोलता हूं कि आप Fire Boltt की वॉच को खरीदी ही मत, क्योंकि मैं पिछले एक साल से यूट्यूब पे उसकी वीडियो बना रहा हूं और मैंने बहुत तरह के प्रॉब्लम झेले। एक प्रॉब्लम खत्म नहीं होती है तब तक दूसरी प्रॉब्लम शुरुआत हो जाती है। और अभी एक लोग मेरे को ये भी मैसेज किए थे कि उनकी वॉच जो है ऑर्डर तो उन्होंने कर दिया है और पहले पेमेंट भी कर दिया है, लेकिन जब उसका वो ट्रैक कर रही है आईडी तो उनका प्रोडक्ट उनके पास ना आके कहीं दूर दिखा रहा है कि उनका प्रोडक्ट वहां से किसी दूसरे एरिया में जा रहा है। तो मैंने उन्हें बोला है कि जब तक प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हो जाता है आप वेट कर लीजिए, उसके बाद फिर आप हमसे बताइएगा कि आपका प्रोडक्ट मिला या फिर कहीं और डिलीवर हो गया, तब मैं बताऊंगा कि आपको कहाँ और किससे संपर्क करना चाहिए। और अब बात कर लेते हैं कि मान लीजिए अभी क्या है कि स्मार्ट वॉच की दुनिया उतना तेजी से बढ़ रही है, लेकिन फिर भी उतना कैपेबल नहीं है। आप अगर कभी भी आपकी वॉच अगर खराब हो जाए, आप कहीं से भी हो, आप किसी भी मार्केट में चले जाइए, आप नॉर्मल कोई ऐसी पर्टिकुलर शॉप नहीं ढूंढ सकते हैं जहाँ की स्मार्ट वॉच आपको गारंटी के साथ सही कर दे या फिर उसको बना दे, कुछ भी उसमें प्रॉब्लम आ जाए तो। और उसके कई रीजन भी है, क्योंकि अभी तक कोई भी कंपनी इतनी फेमस स्मार्ट वॉच में नहीं हुई है कि उसके उसके सारे प्रोडक्ट मार्केट में इजीली ढंग से उपलब्ध भी हो जाए। तो कहीं ना कहीं वारंटी खत्म होने के बाद अगर आपके वॉच में प्रॉब्लम आती है तो ये मान के चलिए कि आपकी वॉच की लाइफ लगभग खत्म हो चुकी है।
क्योंकि एक लोग मेरे को मैसेज किए थे कि सर Fire Boltt की वॉच थी मेरे पास और उसकी वारंटी खत्म हो गई है पिछले मई को ही। उसके बाद मैंने सर्विस सेंटर वालों से संपर्क किया, उन्होंने मेरी कोई हेल्प नहीं की। सर्विस सेंटर वाले बोले कि अब अगर छोटी मोटी कुछ प्रॉब्लम होती तो मैं सही कर देता, फिलहाल मैं इसे कुछ भी आपके वॉच के साथ नहीं कर सकता, आप इसे वापस ले जाइए। तो ऐसा सभी कंपनियों के साथ हो सकता है, क्योंकि अभी तो वॉच की दुनिया धीरे धीरे डेवलप हो रही है। फिर भी अगर मेरे से पूछो तो जिस कंपनी की वॉच है उसके सर्विस सेंटर में वारंटी खत्म होने के बाद भी वॉच को ले लेना चाहिए। आप उनसे पेड ले लेते, पैसे ले लेते, उसके बाद उनकी जो भी प्रॉब्लम थी उसे सही करके आप वापस कर सकते थे। लेकिन Fire Boltt वालों ने साफ साफ लेने से मना कर दिया था वारंटी खत्म होने के बाद, अब उनके वॉच में जो भी प्रॉब्लम रही होगी। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपकी कोई राय हो तो हमें कमेंट पे, Instagram पे आके जरूर बताएं। और आप नए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी का आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।